Hello everyone, welcome to NEET biology question series. NEET biology question series में आज हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 28। ये जो क्वेश्चन है आज का, so this question was asked in NEET 2010 exam. ये neet 2010 के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन हम देखते हैं। तो क्वेश्चन है 28, transport of food material in higher plants takes place through. जो higher plants होते हैं, जैसे एग्जांपल आप ले लो एंजियोस्पर्म, तो एंजियोस्पर्म में जो Food Material transport होता है from leaves to the different parts of the plant, ये किसके थ्रू होता है, कौन से tissue के थ्रू फूड transport होता है इन higher plants. सो आपके ऑप्शन है option A companion cells, option B जो है हमारा वो है transfusion tissue, option C tracheids and option D sieve elements, option D sieve elements. तो अब हम सॉल्यूशन देखते हैं। तो बच्चों जैसे आप जानते हो कि प्लांट के अंदर दो तरह के कंडक्टिव tissue है। प्लांट के अंदर दो तरह के कंडक्टिव tissue है higher plant के अंदर। जैसे आप देखोगे तो एक है हमारा xylem और दूसरा जो है हमारा वो है phloem. तो प्लांट के पास दो कंडक्टिव tissue है, xylem एंड phloem. अब जो xylem होता है तो xylem is responsible for the conduction of water and minerals. Xylem किसके कंडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है? तो xylem is responsible for the conduction of water and minerals, minerals from root to the different parts of the plant. Plant के अलग-अलग plants, अ, मतलब पार्ट्स। देखो xylem जो है ना वो किसको कंडक्ट करता है, ये वाटर को कंडक्ट करता है। जिसे आप देखो तो ये हमारा एक प्लांट है और ये उसके रूट हो गए। तो xylem जो कंडक्शन करता है ना वो वाटर को, मतलब कि from soil, water and minerals, water और मिनरल्स कहाँ पे होते हैं, सॉइल के अंदर। तो ये to the different parts of the plant xylem. अब phloem की आप बात करो तो phloem is responsible for the conduction of food material and amino acids. याद रखो कि food material, food material and amino acids. तो जो phloem है वो किसको कंडक्ट करता है? वो Food Material और एमिनो एसिड को कंडक्ट करता है। अब ये जो Food Material होता है, जिसे बच्चों आप जानते हो कि प्लांट में जो फूड बनता है, higher plants में जो फूड बनता है वो कहाँ पे बनता है? लीव्स में बनता है। इसके लिए हम लीव्स को किचन ऑफ द plants भी बोलते हैं। ये plants का किचन है, बराबर। तो यहाँ से आप देखो तो जो लीव्स में बनेगा, समझो यहाँ पे आपका लीव्स है, तो जो Food Material बनेगा वो लीव्स के अंदर बनेगा। यहाँ से प्लांट के सारे पार्ट्स नीचे रूट में सब तरह। तो ये किसके थ्रू होता है? phloem के थ्रू होता है। अब देखो xylem का जो कंडक्शन होता है वो यूनिट डायरेक्शनल होता है, एक ही डायरेक्शन में होता है, फ्रॉम डाउनवर्ड टू अपवर्ड, मतलब नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा पानी, बराबर, पानी और मिनरल्स। जबकि phloem का जो डायरेक्शन होता है वो बाई डायरेक्शनल होता है, मींस के ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में भी जाएगा, अपवर्ड डायरेक्शन में भी जाएगा और साइडवे डायरेक्शन में भी जाएगा, बाजू में भी ये जाता है। तो ये phloem के थ्रू होता है। अब आप देखो phloem जो tissue है ये किससे बना है? तो phloem tissues are consist of, ये किससे बना है? तो ये हमारा कॉम्पेनियन सेल, कॉम्पेनियन सेल से बना है। कौन? phloem. तो फर्स्ट है आपका कॉम्पेनियन सेल। सेकेंड जैसे आप देखोगे तो, अ, sieve elements, sieve elements, sieve elements. Third आप देखोगे तो phloem, phloem parenchyma, parenchyma. And जो फोर्थ होता है वो होता है हमारा phloem फाइबर। तो बेटा जैसे याद रखो कि phloem जो होता है it is a conductive tissue in higher plants and phloem is responsible for the conduction of food material and amino acids from leaves to the different parts of the plant. Food कहां पे बनेगा आपका? लीव्स के अंदर बनेगा। अब लीव्स में से ये जो Food Material है ये plants के हर एक पार्ट्स में पहुंच जाएगा, दूसरे लीव मतलब दूसरी जो स्टेम है वहां तक भी पहुंचेगा, लीव्स तक भी, सॉरी रूट तक भी पहुंचेगा, सब जगह पहुंचेगा, बराबर। नाउ phloem जो किससे बना है? higher plant में जो phloem होता है it is consist of companion cells, मतलब हमारा कॉम्पेनियन सेल्स भी ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, sieve elements, sieve elements भी हमको दिया हुआ है, phloem parenchyma and phloem fibres, phloem parenchyma and phloem fibres. तो अब आप देखो मतलब आपका ऑप्शन क्या आएगा, क्या कॉम्पेनियन सेल्स आएगा या sieve elements आएंगे? क्योंकि ट्रांसफ्यूजन tissue और ट्रेकिड्स तो हमारे ऑप्शन में नहीं होंगे, मतलब ये हमारा ऑप्शन नहीं होगा।
अब ये दोनों में हमको बेटा कंफ्यूजन है, companion cells and sieve elements, क्योंकि both are components of phloem tissue in higher plants. ये दोनों higher plants में phloem tissue के कंपोनेंट्स है, मतलब बने हुए हैं। अंडरस्टूड? तो जिसे आप देखो कि जो sieve elements होते हैं, तो phloem के अंदर जो फूड कंडक्टिंग सेल्स होते हैं वो sieve elements होते हैं, वो sieve elements होते हैं। मींस कि हम ऐसा बोल सकते हैं, वी कैन से दैट कि sieve elements are food conducting cells of phloem. Phloem के अंदर जो फूड को कंडक्ट करते हैं वो सेल कौन से है? वो सेल है हमारा sieve elements. क्या होगा? Sieve elements. अब जो एंजियोस्पर्म होते हैं, जो एंजियोस्पर्म होते हैं इनमें जो sieve elements होते हैं वो sieve tubes होते हैं, sieve tubes होते हैं, मतलब कि सिलिंड्रिकल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है। किसके अंदर? एंजियोस्पर्म के अंदर। जो एंजियोस्पर्म होते हैं उनके अंदर जो ये sieve elements होते हैं they are sieve tubes. Whereas in gymnosperm and pteridophyta, जो जिम्नोस्पर्म है और जो टेरिडोफाइटा है इनके अंदर जो sieve elements होते हैं वो sieve cells होते हैं, sieve cells होते हैं। तो हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? राइट ऑप्शन होगा हमारा sieve elements, sieve elements. तो राइट ऑप्शन इज डी। मीन्स के हम ऐसा बोल सकते हैं कि transport of food material in higher plant takes place through sieve elements, sieve elements. So आज हमने देखा क्वेश्चन नंबर 28। So thank you very much for watching today video lecture. So keep watching, keep studying और देखते रहिए toppers biology. Thank you.